तो गुड़ी इस टुडए आपकी बहुत कुश्टाइच आए थी की से सेकोन नअगे उसमें आता नहीं कभी कभी आप मैंने कभी कभी आपको कमेंट में बता की कैसे कैसे रेजिस्टेशन करना है बट बहुत रीक्वेस्ट आने के बाद के बाद मैं वह वीडियो बनाने जा रहा हूं तो आप जिसको भी रेजिस्ट्रेशन में प्रोब्लम थी वो सारे लोग यहां पर एक दफार देख लेंगे कैसे रेजिस्ट्रेशन होता है तो आप यहां पर मेरी वेबसाइट मेरा जो वीडियो था असाइब उसमें ज्यादा कॉमेंट आए थी तो बैसिकली आपको जिस्ट यह वाली लिंक है मेरी कॉमेंट बॉक्स में और मेरे डिस्क्रिप्शन में पास्पोर्ट सेवा उखे लिंक तो आप जैसे इसको क्लिक करो आप इस पेज पर आजाओगे वर जो नए है जिनको उतर नहीं जाना तो बैसिकली सर्च करना पास्पोर्ट सेवा उखे सो वैसे आपने सर्च के लिए फ़र्स्ट ओफ ओल आएगा पास्पोर्ट सेवा इंडियन एम बेसी यहां से जाओंगे तो वैसे यह लिंक आएगे इस वीडियो में में भी इस पेज की लिंक डाल दूंगा शो आप लोग चेक कर सकते वहुआ गो तूरब दरेक्ट ओसके तो बेसिकली फिस्कीली फॉस्ट उफ आप जाएगे आपे गोड़रा गड़रा गड़रा जाएगे जाएगे आपे जाएगे इंड़रां गड़रां तो United Kingdom choose करते हैं उसके बात आता है registration जो हमारा main question है how to registration तो first of all यहाँ पर registration का symbol बताएगा यहाँ पर आप link open करोगे तो यहाँ पर फ्रस्पोर्ट सेवाइट इंडियन embassy and consultants है उसके बात हम जाएंगे registration पर यहाँ पर embassy consultant है कि वह नेम है, surname है, date of birth तो सारी में डिटेल आपके बताऊंगा की कैसे करना है क्या करना है, okay so basically first of all Indian basic consistency, okay so United Kingdom, so um, अब जा बे जा रहा है, United Kingdom, Indian, Birmingham, any choose United Kingdom अब जा जा पर आपके नाम लिखना है, given name means your name and your father names, like a first name and middle name so तो यहां पर आपका फ्रस ने माझेश यहां पर अब का मीडल ने माझेश ने माझेश तो यहां पर देटोब बठ आ जाती है जो भी आपकी वह चूस कर लेनी है उसके बाद यहां पर आपको email id डालना है आपका email id जो आप use करोगे ओके सो तो यहां पर email id do you want your login id to the same as email so आपको वह email id login के लिए चाहिए तो आप जिस्ट क्लिक yes कर लेना है यहां पर yes करने के बाद आपको email id डालना नहीं पड़ेगा यहां पर आपको create password करना है कि जो भी password आप create करो आप make sure remember वह आपको password remember हो उसके बाद उसको उस password को same confirm करना है उसके बाद यहां पर चूज कर लेना whatever but city flavor anything's favorite food first school favorite cricketer anything like favorite cricketer coolie or anything's anyone so choose that one hint your answer here after that just write it down whatever then numbers are here so and then registrations so I will show you what the process after click the button of registrations so guys I will try to do that I will show you how the process is so first of all I will add my email id so first of all I will add my email id so basically I will add my email id so basically I will add my email id so my question will go no password password हमने एक लफार पास्वार डाल दिया उसके बाद हम फिर से चेक करेंगे कि कौन सा वहीं confirm करना है दूसरी दुपा तो confirm करने के बाद यहां पर आपको करेक्टर डिस्पले आता है वह जो नंबर आते हो लिखने तो वह आप नीचे लिख दीजिगा मेरा एक दफार रॉंग हो गया था क्योंकि मेरे पासवर्ड में यहीं टोटल एक डाल दीए सब कुछ नाम अर घिवन ने में हमारा और अपादर का नाम उसके बाद सर्न्म आपकिस रूबियों डाल दी आपने डेट बड़ डाल देने उसके बाद एमेल आईडी चेक कर लिए जिगा कि सब कुछ सेए है उसके बाद इस्ट कंटिन्यूस करना है और रेजिस्ट्रेशन करना है यह पर मेरा एक पासवर्ड रोंग आया था क्यूंकि पूरे एट केप्टर नहीं थी वह एक कैपिटर वन स्मॉल एटर वन डिफरेंट करेक्टर यूज करना है पासवर्ड क्रेट करने के लिए तो व अब फिर से एंटर पासवर्ड में डाल रहा हो तो डाल दिया उसके बाद आपको क्लिक जिस्ट रिजिस्ट्रेशन करना है लो यू झाद से लिए थो और वो क्या प्यू इनम्ज स्वाद अच्वाथ था स्वार्ड वट्टी आब कोश्रेशन a पूस्प्स आदान है और भ्टव्ट्यान स्वाceu लि टी, दिस लिंक विल बी एक्टिवेट पॉनी तिल 78 तो लॉगन वेड़े इस दिट के पहले आपको एक्टिव करना है जिस गो तो यूर इमेल एंड यहां पर आप देख सकते हो कि पास्पोर्ट एंड मेंस यूर रिजिस्ट्रेशन से एक इमेल आया है उसमें एक ब्लू लिंक है और उसको जिस्ट क्लिक करना है उसके बार आपका यूजर आईडी मतलब आपका जो इमेल आईडी था वो यूज़ करना है यहां पर यही करना है में इंजेने अंब इसी पॉटल आप एक लापको लॉग इंक ले यूजर लॉग इन आपना इडि पोस्ट करोंगे कि इस वह आप लोगेना एडि मतलब आपका जो इमेल आइडी थिए वह आपका इमेल आइडिया आप यहाँ पर डालोगे यहाँ पर सारा में भी कैपिटल में आएगा तो कोई प्रोब्लम नहीं है आपने जो पासवर्ड क्रियेट किया था वह पासवर्ड को आप यहाँ पर यूज करेंगे टू लॉग इन करने के लिए उसके बाद यही चप्टर डाल रहेंगे इसके बाद यही चप्टर डाल रहेंगे प्लीज करेंगे इंटर करेंगे इस पर इन दे पीच्चर हमारे करेंगे गलत बड़े है फिर से ट्राइब करता है अच्छा है अच्छा है अच्छा हमारा लॉग इन हो चुका है तो यहाँ पर सारी सर्विस है आपको जो सर्विस चूज करनी है आप चूज कर सकते हो यह अपला है और इस पास्पोर्ट एपला है पॉलिष कंली सर्टिफिकेट करनी रह गई अप्लिक करने के बाद प्रेंट कहले रह गई गया जैसे यहाँ पर एपला पो पॉर ट्जाओंगे भड़्म मैं आप जब भी लोगिन करोगे अपने आएडीग पे आपको यह आपर नीचे कि आप कि आपने कौन सी कौन सी application की है और आपको वह application को क्लिक करते application open होगी जो आपने form fill up किया होगा वो और आप जब भी application fill up कर रहे हैं तो आप police clearance certificate ले लेता हूं मैं यहाँ पर detail परने के बाद यहाँ पे एक दो option के बाद आपको एक save option मिलेगा उपर या पर राइट खोनर पर मेरे वीडियो में देख लिए ना मैं सेव करता था तो सेव कर लोगे तो आपकी एक दफ़ा सेव हो गई तो उसके बाद वो जाएगे नहीं आपको फिर फिर आधा आधा फॉर्म भी आधा फॉर्म कर दिया उसके बाद आपको लगता है फिर से आपके यही इमेल एडी से और उसके बाद आप या पे नीचे देख लोगे कि या यह एप्लिकेशन न फिल अप करने है तो आप उसपे क्लिक करके आप कंटिनीज कर सकते हों so guys thank you for watching this video and might be helpful for many people and uh there is more advice and some answer of the some comments so it's more helpful for other and who don't know how to registrations and some forget to clean their phone so that's all for them so thank you very much for watching this video please like and share and subscribe thank you you